हेलो दोस्तों, यह My Daughter is a Genius का थर्ड चैप्टर है। चैप्टर की शुरुआत वहीं से हो रही है जहाँ से लास्ट में छूटा हुआ था। सुंग्योन, मेरी प्रोनाउंसिएशन में दिक्कत हो तो प्लीज़ मुझे माफ़ करना। ओके, स्टार्ट करें। Have you ever thought about making music? उसका टीम लीडर बोल रहा है, क्या तुमने कभी सोचा है म्यूज़िक बनाने के बारे में? Originally I was suppose to get this talk around the end of the year. अब सुंगन सोच रहा है ये कि अगर देखा जाए तो मुझे यह इस टॉक के बारे में एंड ऑफ द ईयर पता चला था, ठीक है। Since I return to the past, लेकिन अब जब मैं पास्ट में वापस आ गया हूँ, did something change, कुछ बदल गया है क्या? ये अपने मन में क्वेश्चंस कर रहा है। Well it doesn't matter if something changed. अभी सोचा है कि ऐसा अब इससे कोई मत फ़र्क नहीं पड़ता अगर कुछ चेंज हो गया है। I just need to raise Chaeyoon well. मुझे सिर्फ चयून को, चयून को अच्छे से बड़ा करना है। रेज करना यानी कि बड़ा करना। सुंगवान उसका टीम लीडर बोल रहा है, you know I don't just talk about these things with anyone right? तुम्हें मालूम है मैं इन सब चीज़ों के बारे में हर किसी से बात नहीं करता हूँ। It's the same because I know you are good at your job as a manager, but my gut is telling me. It's the same. ये शर्म की बात है, ये शर्म की बात है। Because I know, क्योंकि मैं जानता हूँ कि you are a good at your job as manager, तुम मैनेजर की जॉब के लिए बहुत अच्छे हो। But my gut is telling me, gut कहते हैं ना कि मुझे ऐसा फील हो रहा है, मुझे ये पहले से एहसास हो रहा है, तो my gut is telling me, मेरी गट मुझसे कह रही है that you should make music सिंगा, कि तुम्हें म्यूजिक बनाना चाहिए सुंगयोन। If that happens we could make it big, अगर ऐसा होता है तो हम कुछ बड़ा कर सकते हैं। सुंगयोन बोलता है, team leader, yes I am sorry but I haven't thought about making music at all. लेकिन मुझे माफ़ करना, बट लेकिन मैंने म्यूजिक बनाने के बारे में नहीं सोचा है। एट ऑल मीन्स बिल्कुल भी नहीं। Well then there's nothing I can do. ठीक है, अब यहाँ पे मैं कुछ नहीं कर सकता। It's such a shame for you to remain as a manager. ये सेम ही कि तुम हम-, हमेशा के लिए मैनेजर बने रहना चाहते हो। But if that's what you want, लेकिन अगर तुम यही चाहते हो। यहाँ पे सुंगोन बात को कट करता है टीम लीडर की और कह रहा है, and also please find a replacement for me as soon as possible.
एंड ऑल्सो इसके अलावा प्लीज़ फाइंड अ ढूंढ लीजिए रिप्लेसमेंट रिप्लेस करना यानी बदलना, यानी कि कुछ मेरा रिप्लेसमेंट ही मेरे बदले में किसी और को ढूंढ लीजिए। जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी। एज सुन एज जितना जल्दी हो सके पॉसिबल पॉसिबल हो सके। रिप्लेसमेंट टीम लीडर शॉक्ड है तो वो बोला रिप्लेसमेंट सेंगन कहता है I am resigning team leader shocked ये जो साइन होता है ना, या तो शॉक्ड ये ये जो साइन दिख रहा है टीम लीडर के सर के ऊपर, इसके दो रीज़न होते हैं। या तो ये शॉक्ड है या फिर सरप्राइज़ है। दोनों का सेम मतलब है शॉक्ड और सरप्राइज़ ये नर्वस नर्वस में भी ऐसा आ जाता है। What asked Sungyeon is it because I told you off for being late or is it because I told you to just do music instead of work? ये बहुत घबराते हुए सुंगन से बोल रहा है कि तुम ऐसा क्यों कह रहे हो? क्या इसके ये यह रीज़न है कि मैंने तुमसे कहा कि तुम लेट हो गए हो? और क्या यह रीज़न है कि मैंने तुमसे कहा कि म्यूज़िक शुरू करो और वर्क की जगह म्यूज़िक शुरू कर दो? सिंगन कहता है no it's not related to you telling me that इनमें से कुछ भी नहीं है। ऐसा कहना है, कह रहा है I also know that you said that because you were thinking of me doing music मैं जानता हूँ कि आपने ऐसा इसलिए कहा कि मैं म्यूज़िक कर सकता हूँ। You were thinking आप सोच रहे थे कि मैं म्यूज़िक कर सकता हूँ। What is it then फिर क्या है? एक्सप्लेन टू मी मुझे एक्सप्लेन करो। I can understand मैं समझ सकता हूँ। You can just tell me that so suddenly तुम मुझे डायरेक्ट सडनली ऐसा नहीं कह सकते कि तुम छोड़ के जा रहे हो right it's because of my daughter ऐसा मैं अपनी बच्ची की वजह से कह रहा हूँ। Team leader I have been working hard to do my job I might be a good company employee but I I haven't been able to be a good father team leader हो सकता है कि मैं बहुत हार्ड तरीके से काम कर रहा हूँ, बहुत अच्छे से अपना काम कर रहा हूँ और हो सकता है कि मैं एक बहुत अच्छा कंपनी का एम्प्लॉय भी हूँ but I haven't been able to be a good father but मैं एक अच्छा पिता अभी तक नहीं बन पाया हूँ। I have many shortcomings मेरे पास बहुत से ऐसे शॉर्ट कमिंग्स आए प्रॉब्लम्स आई हैं इधर उधर की बातें आई हैं बट फ्रॉम now on लेकिन अब अब से मैं, लेकिन अब से मैं I will try to be a better father मैं एक अच्छा पिता बनने की कोशिश करूँगा। I will certainly do my best मैं ऐसा करूँगा, मैं पक्का ऐसा करूँगा, अपना बेस्ट दूँगा।
अब ये थोड़ा सोच में पड़ गया है team leader. If you are resigning how will you eat and live? अगर तुम रिज़ाइन कर दोगे तुम तुम खाओगे क्या और रहोगे कैसे? I will receive my final pay. मुझे अपना फाइनल पे मिलेगा। I have also saved up enough money for now. मैंने ऑलरेडी कुछ मनी सेव करके रख ली है अभी तक मैं। ऑल्सो इसके अलावा we have my wife's insurance money. हमारे पास मेरी वाइफ की इंश्योरेंस मनी भी है। यहाँ ये शॉक्ड हो गया team leader. His wife's insurance money, ये शॉक्ड फेस है, ध्यान रखना। His wife insurance money, that kind of money for Seunghwan, इस तरीके की मनी सुंगवान के लिए। He made up his mind, अगर इसने अपना माइंड बना लिया है, if he decided to use it, अगर इसने ऐसा डिसाइड कर लिया है उस मनी को यूज़ करने के लिए। And I don't think that he just saying it, और मुझे ऐसा नहीं लगता कि ये सिर्फ ऐसा कह रहा है, मतलब मुझे नहीं लगता ऐसा कह रहा है, वो सच में यूज़ करेगा अपने वाइफ के इंश्योरेंस को। ओके then fine, ठीक है कोई बात नहीं, बट जस्ट फॉर थ्री मंथ्स, सिर्फ तीन हफ्ते के लिए, नॉट मोर नॉट लेस, ना ज़्यादा ना कम। Work for just three more weeks, सिर्फ तीन हफ्ते के लिए और काम करो। I might have regrets about this, I might have regrets about this, but you really want to be a good father to your daughter. मैं हो सकता है इस बारे में रिग्रेट करूं, लेकिन तुम सच में एक अच्छा फादर बनना चाहते हो अपनी डॉटर के लिए। It would be weird to keep you here, ये बहुत अजीब होगा अगर मैं तुम्हें अब भी यहाँ रखूँ। चीयर अप, खुश रहो, एंजॉय करो। I heard that taking care of one is ten times harder than managing celebrities. मैंने ऐसा सुना है कि सिर्फ एक बच्चे को संभालना टेन टाइम्स हार्डर है द मैनेजिंग सेलिब्रिटीज़, सेलिब्रिटीज़ को मैनेज करने के। मतलब हम एक बच्चे को संभालना ज़्यादा टफ है बजाय सेलिब्रिटीज़ को मैनेज करना। अब यहाँ पे एक्साइटेड होकर सुंगवान कहता है but in exchange the happiness you receive is hundred times more. लेकिन इसके बदले में हमें हंड्रेड टाइम्स ज़्यादा खुशी मिलती है। देखो एक फादर पेरेंट्स के लिए उनके बच्चे कितनी भी ज़्यादा दिक्कत भरे हो, कितनी भी प्रॉब्लम्स क्यों ना हो, उनके लिए एक छोटे छोटे काम करना ही उनके लिए बहुत खुशी की बात होती है। किसके लिए? पेरेंट्स के लिए। तो वही कह रहा है कि ये बहुत हंड्रेड टाइम्स बहुत खुशी मिलती है। अगर हम बच्चों के लिए करते हैं जब तो बहुत खुशी मिलती है। ऐसा वहाँ बात हो रही है। यहाँ पे वो अपने ऑफिस में आ गया है, बैठ गया है। यहाँ पे उसके बगल वाला कलीग बोल रहा है जो उसके सामने करता है, सुंग्योन सी। यहाँ पे जो एस एस आई है सी, ये एक सफिक्स है, शॉर्ट फॉर्म है। इसका मतलब होता है कि आप अपने सुपीरियर को एक फॉर्मल तरीके से एड्रेस करें। फॉर्मल मीन्स एकदम प्रॉपरली बिहेव करके, तब आप नाम के साथ में एस एस आई लगा देते हो, सिंग्योन सी। ठीक है। Did he say a lot to you, क्या उसने कुछ ज़्यादा कहा तुमसे? अब उसने किसने? टीम लीडर ने। While you two were talking, जब आप दोनों बात कर रहे थे, team leader voice wasn't that good, team leader की आवाज़ ज़्यादा लाउड नहीं थी। He didn't get mad at you for being late, वह आपके ऊपर लेट होने की वजह से गुस्सा तो नहीं हुआ। यहाँ पे मैड का यूज़ पागल नहीं हो रहा है, यहाँ पे मैड का यूज़ एज अ गुस्से के फॉर्म में बताया जा रहा है। ठीक है। Did he, क्या हुआ है? <laughs> ये भी थोड़ा सा मुस्कुराते हुए अपने मन में बोल रहा है, ए, मन में नहीं रियलिटी में बोल रहा है। It wasn't like that, ऐसा कुछ नहीं है। We were just, हम सिर्फ बस। इतने में सुंगयोन आवाज़ आती है, यस टीम लीडर। अच्छा सिंग टीम लीडर ने बुलाया। हाँ team leader, I wasn't able to tell you earlier, मैं आपको पहले नहीं बता सका, because क्योंकि किंग हुआन वजन there, king हुआन यहाँ पर नहीं था, यहाँ पर नहीं था, वहाँ पर नहीं था, there means वहाँ पर नहीं था। But how is your schedule next Tuesday, लेकिन नेक्स्ट ट्यूसडे का जो आपका शेड्यूल है वो क्या है? ट्यूसडे मीन्स मंगलवार, मंगलवार का जो आपका शेड्यूल है, जो आपका प्लानिंग है वो क्या है? देखो जब जो मैनेजर होता है वो सेलिब्रिटीज़ की प्लानिंग करके रखता है कि कब सेलिब्रिटीज़ को क्या करना है, और ख़ुद की भी प्लानिंग करके रखता है कि उसे कब जगह किन किन सेलिब्रिटीज़ को मैनेज करना है। तो do you have any work outside, तो यहीं पे ये बात कर रहा है कि अगर आप कोई उस दिन आपका कोई काम है आउटसाइड के, नहीं। यहाँ पे सिंगन बोलता है हम्म I don't have anything in particular, अपने लैपटॉप की तरफ पूरा प्लानिंग शेड्यूल देखकर बोलता है कि नहीं, अम, ऐसा कुछ पर्टिकुलर नहीं है उस दिन। Really then do me a favour, team leader उससे कहते हैं अच्छा तो क्या तुम मुझे एक फेवर करोगे? Please take care of Yumi next Tuesday, take care of Yumi next Tuesday. यहाँ पे वह बात कर रहा है कि यूमी जो का कुछ शेड्यूल है नेक्स्ट ट्यूसडे को, क्या तुम उसे टेक केयर कर सकते हो, उसे ले सकते हो? असाइड फ्रॉम you, तुम्हारे अलावा everyone schedules are already full, और सभी का शेड्यूल ऑलरेडी फुल हो चुका है।
Since you already took care of Yumi, और क्योंकि तुम पहले भी यूमी को मैनेज कर चुके हो, वाइल I wasn't अराउंड, जब मैं आसपास नहीं था, मीन्स कंपनी में नहीं था, she might be more comfortable, वह तुम्हारे साथ कुछ ज़्यादा कंफर्टेबल होगी, होती है। She might be, might be means maybe, शायद, है ना, शायद मोर कंफर्टेबल होती है। इफ़ इट्स यू, अगर तुम होगे तो। डोंट यू थिंक, तुम्हें नहीं लगता, तुम ऐसा नहीं सोचते हो? यस आई अंडरस्टैंड, अब वो कहता है ठीक है मैं समझता हूँ। I will take care of Yumi on Tuesday, मैं यूमी को ट्यूसडे को मैनेज कर लूँगा। और देखो यूमी एक लड़की का नाम है, okay okay thanks for the favour, okay thanks for the favour, favour के लिए बहुत बहुत थैंक यू। वर्क हार्ड, अच्छे मेहनत से काम करो। Sungyeon see, I couldn't say it to you earlier but isn't Yumi's music video recording next Tuesday? Sungyeon सी, मैंने आपको पहले नहीं कहा था, लेकिन इजंट यूमीज म्यूजिक, यूमी का जो म्यूजिक वीडियो रिकॉर्डिंग है वो ट्यूसडे को है, नेक्स्ट ट्यूसडे राइट? आह यस, हाँ। If it's not that much to ask, अगर ये कितना एक्साइटेड हो गया है, एक्साइटेड में बोल रहा है कि अगर इतना कुछ ज़्यादा नहीं है मांगना, if it's not that much to ask, is it okay for me, क्या मेरे लिए ये ओके रहेगा? एंड रॉन, रॉन कोई पर्सन है उसके बारे में बात आ रही, बात हो रही है, to follow you that day, अगर रॉन और मैं आपको उस दिन फॉलो करें। He sings a lot of Yumi songs to the point that he wants to see her. उसने यूमी के बहुत सारे सॉन्ग्स गाए हुए हैं, इत-, इस पॉइंट पर आ गया कि वो अब यूमी, यूमी से मिलना चाहता है, he wants to see हर, वो ऐसे देखना चाहता है। We won't be a bother, हम आपको परेशान नहीं करेंगे, बॉदर माने परेशान करना, we won't be a bother and we will just watch quietly, हम सिर्फ देखेंगे शांति से बैठकर, क्वाइटली मीन्स शांति से। हम्म, यूमी एंड रॉन, अभी सोच रहा है। Yumi is a rising rookie singer, बढ़ती ही सिंगर है। Her first album received a lot of positive responses, उसके पहले एल्बम से बहुत अच्छे रिस्पॉन्स मिले हैं। So we immediately prepare for her second mini album, so हमने इमीडिएटली एक छोटा सा एल्बम प्रिपेयर कर लिया उसके लिए। Next Tuesday she schedule to film a music video for that album, तो उसी मिनी म्यूजिक उसी मिनी एल्बम के लिए ये म्यूजिक वीडियो क्या करेंगे, शेड्यूल किया हुआ है, उसके लिए सेट किया हुआ है। Ron is a twelve year, twelve year old child actor. अच्छा, तो रॉन एक बच्चे की बात हो रही है, एक ट्वेल्व ईयर ओल्ड चाइल्ड है।
चाइल्ड एक्टर है and at a young age एक छोटी सी उम्र में his acting skill were already excellent इसकी एक्टिंग स्किल बहुत ही अच्छी है and he become famous among his peers peers use होता है अपने आसपास के जो अपनी एज के लोगों के लिए, ठीक है? अपनी एज के लिए, अपने साथ में जो एज वाले ग्रुप काम कर रहे हैं उसके लिए। अमोंग मीन्स उनमें से बहुत, उन सभी में से सबसे ज़्यादा फ़ेमस है वो अपने ग्रुप में। हैज़ अ गुड पर्सनालिटी अब उसी के बारे में बात हो रही है रोहन के बारे में सोचा है। Has a good personality kind mature and good with words वो उसकी अच्छी पर्सनालिटी है काइंड है मेच्योर है और उस जो वर्ड्स का वो यूज़ करता है वो भी अच्छे से करता है। In the future words means good with words means अच्छे से बात करता है, समझदारी की तरीके से बात करता है। इन द फ्यूचर टू और फ्यूचर में भी his drama becomes super popular उसका ड्रामा बहुत सुपर पॉपुलर हो गया था। मीन्स जिसमें उसने काम किया वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया था। Well there is no reason to say no so यहाँ पे कोई रीज़न ही नहीं है उसको नो कहने का। अब वो कह रहा है I think it's possible since Yumi also like kids we can do that मुझे लगता है ऐसा पॉसिबल है क्योंकि यूमी भी बच्चों को पसंद करती है सो हम ऐसा कर सकते हैं। ये बहुत खुश हो गया। Really thank you very much thank you Singh सी हाँ हाँ इट्स नथिंग ये कह रहा है ऐसा कुछ नहीं है, कोई बात नहीं। यहाँ पे अब सब लोग अपना काम कर रहे हैं, यहाँ पे डन इसका काम कंप्लीट हो गया है। Finally I can go home अच्छा अब मुझे लगता है कि अब मैं घर जा सकता हूँ। Changan schedule ends at six thirty Changun schedule at schools ends at six thirty Changun का जो स्कूल है वो सिक्स थर्टी पे ख़त्म हो जाता है। If I leave right now अगर मैं अभी जाऊँगा I could relax before arriving वहाँ पहुँचने से पहले मैं थोड़ा सा रिलैक्स कर सकता हूँ। Arriving hello Sehun dad hello teacher ये ग्रीटिंग कर रहे हैं एक दूसरे को, क्या कर रहे हैं? ग्रीट कर रहे हैं इस तरीके से। I heard from Chaeun that you were the one who brought her here this morning मैंने चेहुन से सुना है कि आप हैं जो कि चेहुन को यहाँ लेकर आए हैं। मॉर्निंग में, सुबह। That's why she was in a really good mood today इसी वजह से वह आज बहुत ही अच्छे मूड में है। She also ate her meal well ate eat माने खाना होता है एट यूज़ कर रहा है पास्ट के लिए कि उसने आज अपना मील भी बहुत अच्छे से खाया है। Is that so ऐसा है क्या? I am glad to hear that she was in a good mood मुझे बहुत अच्छा लगा कि वह आज बहुत ही अच्छे मूड में है। प्लीज़ कम इन आप अंदर आ जाइए।
प्लीज़ होता है रिस्पेक्ट देने के लिए। I bring Chaeyoon over in a minute मैं कुछ ही मोमेंट में ओवर इन अ मोमेंट कुछ ही देर में चैन को लेकर आती हूँ। चैन को लेकर आती हूँ। यहाँ पे सारे बच्चे खेल रहे हैं। तो ये सोच रहा है Chaeyoon is not here Chaeyoon तो यहाँ पर है ही नहीं। Everyone is having fun here तो सभी बच्चे यहाँ पे फन कर रहे हैं। फन मीन्स करना मीन्स मस्ती कर रहे हैं। If she not getting along is she not getting along well with her friends क्या ये अपने दोस्तों के साथ में अच्छे से नहीं घुल मिल पाई है विथ हर फ्रेंड्स अब इसको कुछ म्यूजिक सुनाई देता है। ओह it's the sound of a piano ये तो पियानो का साउंड है। Who is it कौन हो सकता है? Is it the teacher क्या यह टीचर है? It's quite the piece for a child to play ये बहुत ही एक पीस है चाइल्ड के लिए चाइल्ड प्ले करने के लिए। और जैसे ये देखता है शौक होता है। क्यों हुआ है शौक? आप ही देखिए। ये गाना बज रहा है और ये हमारी चैवन गाना बजा रही है, पियानो बजा रही है और इसी देखकर ये शौक हो जाता है। वाह, कितनी क्यूट है। Our Chaeyoon she look so happy हमारी चैन ये कितनी खुश है आज। She look so happy ये बहुत खुश है। What am I so excited about अरे, मैं इतना एक्साइटेड क्यों हो रहा हूँ? The first song Chaeyoon play पहला सॉन्ग चेहुन ने जो प्ले किया it's a familiar melody ये इसकी आवाज़ कुछ आ, इसकी जो आवाज़ है मेलोडी है वो फैमिलर जानी पहचानी सी लग रही है। Where did she hear that उसने यह कहाँ से सुना हुआ है? उसकी टीचर अब उसके पास आ गई। वो उससे कुछ कह रही है। क्या कह रही है कि आपके टी आपके डैड यहाँ लेने के लिए आए हुए हैं। डैड दौड़ते हुए। These days Chaeyoon must be playing the piano because he learned it in a piano school. आजकल Chaeyoon must be playing the piano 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 बजाती है क्योंकि she learned it it in piano school क्योंकि इसने पियानो स्कूल में लर्न किया लर्न किया है, यानी कि लर्न किया था। Other children don't even like touching the piano और दूसरे चिल्ड्रन पियानो को टच करना भी पसंद नहीं करते। Chaeyoon must really love the piano really love the piano lot Chaeyoon piano को बहुत प्यार करती है, ऐसा लगता है। स्कूल है? Yes Chaeyoon skills are pretty good aren't they हाँ चैन की स्किल बहुत ही अच्छी है। आंट दे नहीं है क्या? अब ये सोच में डूब गया। Chaeyoon she wasn't even taught how to play the piano once तो लेकिन इसने तो कभी भी पियानो नहीं सीखा है। अभी सोच में डूब गया, कौन से स्कूल में भेजा है मैंने ऐसा? यहाँ पे एंड हो गया है इस चैप्टर का। Thank you.